कुछ यूट्यूबर्स काफ़ी स्मार्ट होते हैं और वो बहुत जल्दी आगे निकल जाते हैं और कुछ यूट्यूबर्स स्मार्ट तो नहीं होते हैं बट अपने चैनल पे अंधाधुंध वीडियोस अपलोड करते हैं और यही गलती वो अपने यूट्यूब चैनल पे सबसे बड़ी करते हैं। क्योंकि अगर आप स्मार्ट वर्क नहीं करोगे तो आप बहुत पीछे रह जाओगे। अगर स्मार्ट वर्क एक बार करना आपको आ गया तो फिर आपके चैनल को ग्रो होने से कोई भी माइकलाल नहीं रोक सकता। इस वीडियो में मैं आपको ना टैग्स, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल के बारे में बिल्कुल भी बात करने वाले नहीं है, नहीं सीटीआर के बारे में। आज बात करने वाले हैं स्मार्ट वर्क कैसे करें। ये वीडियो थोड़ी सी हटके होने वाली है। इस वीडियो में हम बिल्कुल भी ट्रिक्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि किस तरह से आप स्मार्ट वर्क करके आगे बढ़ सकते हैं, अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। बिल्कुल नहीं बताऊंगा कि टैग्स कैसे लगाना चाहिए, डिस्क्रिप्शन कैसे लगाना चाहिए, थंबनेल कैसे लगाना चाहिए या फिर आपको टाइटल कैसे लगाना चाहिए। ये सब बात की बात है। पहले आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क के बारे में जानना पड़ेगा। अगर आप सच में जान गए तो आपका यूट्यूब चैनल ग्रो होने लग गया। दुनिया में कोई भी ऐसा यूट्यूबर नहीं है जिसने स्मार्ट काम नहीं किया और वो आगे नहीं गया। अगर आप स्मार्ट वर्क काम नहीं करोगे, स्मार्ट तरीके से अच्छी थिंकिंग के साथ काम नहीं करोगे तो आप बहुत पीछे रह जाओगे। और आपने देखा होगा कि आपके साथ के यूट्यूबर आगे निकल गए और आप पीछे रह गए। रीजन क्या है? क्योंकि उन्होंने स्मार्ट वर्क कर लिया, उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल के बारे में समझ लिया कि उनका यूट्यूब चैनल उनसे चाहता क्या है और आप समझ नहीं पाए। यही रीजन है वो आगे निकल गए और आप पीछे रह गए। तो आज इस वीडियो में आपको स्मार्ट वर्क के साथ साथ आपको यह भी बताऊंगा कि आपका यूट्यूब चैनल आपसे चाहता क्या है और आपको करना किस हिसाब से है जिससे कि आपका यूट्यूब चैनल भी ग्रो होने लग जाए। मेरी बात सुन के थोड़ी सी आपको टेंशन भी आई होगी। अब सोच रहे होंगे यार मैं स्मार्ट वर्क तो करता हूं बट फिर भी मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं। आप टेंशन ना लो, स्मार्ट वर्क कैसे होता है वो मैं आपको बता दूंगा। आज का प्रमोशन का Winner आप देख सकते हो, इनका यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही साथ मैंने अपने टेलीग्राम चैनल में भी शेयर कर दिया है। अगर आप भी चाहते हैं आपका भी यूट्यूब चैनल प्रमोशन हो तो उसके लिए इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, साथ में एक comment करना पड़ेगा। तीन काम करना पड़ेगा। हो सकता है आपका नाम भी आ जाए, लाखों लोग आपको जानने लग जाएंगे। इसी वजह से भाई चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अब जो भी बात आपको बताऊंगा, जो भी समझाऊंगा वो बहुत अच्छे से समझने हैं। यहां से घुसा के यहां से नहीं निकालना है, यहां से भी घुसाना है, यहां से भी घुसा के आपको माइंड में सोचना है और उसके बाद आप अपने यूट्यूब चैनल पे इंप्लीमेंटेशन करना है। अगर आपने इंप्लीमेंटेशन कर लिया तो आपके यूट्यूब चैनल को कोई भी माइका लाल नहीं रोक सकता। सबसे पहले पॉइंट बता रहा हूं आपको, कोई ट्रिक्स नहीं बता रहा हूं, पॉइंट बता रहा हूं, एडवाइस दे रहा हूं। आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, यूट्यूब स्टूडियो की सेटिंग में। हो सकता है आपके पास मोबाइल हो, आपको गूगल क्रोम ओपन करना है, डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना है उसको। उसके बाद आपके पास इस तरह से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहां पे आपको अपलोड डिफॉल्ट्स पे जाना है और यहां पे एडवांस सेटिंग में जाना है। यहां पे ये चेक कर लेना है कि आपके चैनल की कैटेगरीज क्या है। यकीन मानिए मैंने ऐसे ऐसे यूट्यूबर देखे हैं जिसका यूट्यूब चैनल कॉमेडी के रिगार्डिंग है, बट यहां पे कर रखा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। क्यों कर रखा है? क्योंकि जब वो अपना यूट्यूब चैनल बनाते हैं वो किसी ना किसी की वीडियो देख के बनाते हैं और ज्यादातर वीडियोस वही लोग बनाते हैं जैसे यूट्यूब टिप्स देने वाले या फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले। उससे क्या होता है कि वो बंदा भी अगर उसका व्लॉग्स का चैनल है या न्यूज़ का चैनल है या कॉमेडीज का चैनल है या किसी और का चैनल है लाइफ स्टाइल के रिगार्डिंग, तो वो क्या करता है, इसी को सेलेक्ट कर लेता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के। उससे क्या होता है कि आपके चैनल कभी भी ग्रो होने का बहुत टाइम लग जाएगा, कई कई साल लग जाएंगे, दो साल लग जाएंगे। मान लिया आप कॉमेडी की वीडियो अपलोड करते हो और आपने कर रखा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, मान लिया आप व्लॉग चैनल अपलोड करते हो बट आपने कर रखा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो यहां पे इस सेटिंग से ना काफी फर्क पड़ता है कैटेगरीज के। अब जो ये कैटेगरी सेलेक्ट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, मतलब ऐसे बंदों को ये इंप्रेशन भेजेगा, ऐसे बंदों को दिखाएगा जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं। अगर आप अपनी वीडियो ऐसे लोगों को भेजोगे, मतलब व्लॉग्स का है, आप ऐसे भेजोगे तो उनको पसंद नहीं आएगा। यानी कि डिफरेंट कैटेगरी पे आप काम कर रहे हो पर वीडियोस और कुछ अपलोड कर रहे हो, तो आपको सबसे पहले अपनी कैटेगरीज को आज ही चेक कर लेना है। तो उसको सही कर लिए। कॉमेडीज है तो कॉमेडी के हिसाब से कर लिए। देखो यहाँ पे बहुत सारे है, आप देख सकते हो यहाँ पे न्यूज पॉलिटिक्स है, म्यूजिक है, ठीक है, गेमिंग है यहाँ पे, ठीक है, एंटरटेनमेंट है, एजुकेशन है, कॉमेडी है, बहुत सारे यहाँ पे अवेलेबल है, स्पोर्ट्स है, टूर एंड ट्रेवल्स भी है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे, इसके हिसाब से आप आज ही चेक कर लीजिए और चेंज कर लीजिए। बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। ऐसे यूट्यूबर जरूर होते हैं जिनसे हम देख के सीखते हैं और उनका जैसे बनने की कोशिश करते हैं, या फिर उनके चैनल से हम सीखने के बाद अपने यूट्यूब चैनल पे इंप्लीमेंट करते हैं। अब ऐसे ही चैनल को आपको फॉलो रखना है, मतलब आपको अपनी कैटेगरीज के कम से कम चार से पांच चैनल को फॉलो करना है और उन पे फॉलो करने के बाद में आपको यह देखना है कि वो बंदे किस हिसाब से काम कर रहे हैं, वो अपने चैनल पे इस टाइम क्या ट्रेंड ला रहे हैं, क्या किस तरह के वीडियोस वो पब्लिश कर रहे हैं, उसी के हिसाब से, उसी से मिलते जुलते के हिसाब से आप भी अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियोस को पब्लिश करें। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देना चाहूंगा कुछ इस टाइम, मतलब जो न्यूज, जितने भी न्यूज वाले हैं वो सारे हरियाणा में जो वॉल्यूशन अभी हुआ था उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाई और उनकी वीडियो वायरल भी हुई। मतलब वो एक न्यूज है, उसको दिखाना एक पत्रकार का या एक न्यूज चैनल का काम है, वो आप दिखा सकते हो अगर आपका न्यूज का चैनल है। दूसरा, अभी कुछ दिन पहले सीमा और सचिन के रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियोस आई थी और जिन्होंने दिमाग का इस्तेमाल किया, जिन्होंने स्मार्ट तरीके से काम किया, उनके चैनल पे Views भी आए, सब्सक्राइबर भी आए, पैसा भी कमा लिया, यूट्यूब चैनल भी मोनेटाइज कर लिए, मतलब काफी कुछ कर लिया। क्या, क्या, क्या काम किया उन्होंने? स्मार्ट वर्क किया। तो आपको भी क्या करना है, स्मार्ट वर्क करना है। मतलब कुल मिला के बात यह है कि ऐसे चैनल को आपको जरूर से सब्सक्राइब करना है और उनका बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे कि वो बंदे जो भी वीडियोस पब्लिश करते हैं उसी हिसाब से आप भी उसी तरह की वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करें। यकीन मानिए अगर आपने पांच से छह महीने ऐसे फॉलो किया तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब चैनल भी ग्रो हो जाएगा। इसका मतलब होता है एक ट्रेंड आता है और ये ट्रेंड कुछ दिन तक ही रहता है, इस ट्रेंड को आपको फॉलो करना पड़ता है। यही मतलब कह सकते हैं ना, चलती गंगा में हाथ धोना। अगर आपको बिल्कुल नहीं पता कि भाई ट्रेंड वो किस तरह की वीडियोस अपलोड करते हैं, क्या करते हैं, मुझे क्या करना चाहिए, तो आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। तो यहां पे मैं जाता हूं आपको लेके, यह है एनालिटिक्स एडवांस सेटिंग में। उसके बाद नीचे जाना है, आपके यूट्यूब चैनल के जितने भी टॉप क्रिएटर है जो आपकी ऑडियंस उनको देख रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह की वीडियोस आप देख सकते हो। और नीचे की तरफ अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे योर ऑडियंस वॉच। इसका मतलब यह है कि आपकी ऑडियंस किस कौन कौन सी वीडियोस को देख रही है। तो ये है इस तरह की वीडियोस मेरी ऑडियंस देख रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे चैनल है, इनकी वीडियोस मेरी ऑडियंस इस टाइम काफ़ी ज़्यादा देख रही है, ठीक है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी ऑडियंस क्या-क्या वॉच कर रही है और किन-किन के चैनल को वॉच कर रही है। तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। ये मेरी एडवाइस है और इसको मैं भी फॉलो करता हूं, आपको भी फॉलो करना चाहिए। अगर आप स्मार्ट तरीके से इसको फॉलो करेंगे, कोई भी यूट्यूबर या कोई भी माइकल लाल आपके यूट्यूब चैनल के ग्रो होने से नहीं रोक सकता, बिल्कुल नहीं रोक सकता। कितने भी कोई भी जोर लगा लो, यूट्यूब चैनल आपका वायरल होना है और ग्रो होना है। इसको मैं भी फॉलो करता हूं जैसे कि मैंने आपको बोला है। बट याद रखने वाली बात है, इसको बार बार आपको चेक करना पड़ेगा। जितनी बार आप चेक करोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियरी है, उतना ही आपके लिए बेनिफिट्स है। अब आपको करना क्या पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा अपने एनालिटिक्स में और यहाँ पे research के ऑप्शंस में जाना पड़ेगा। अब काफी सारे सो, सो, लोग सोचते हैं कि मेरे को तो पता है, आपको नहीं पता। आपको यहाँ पे जाना है योर व्यूअर सर्च, मतलब आपके जो व्यूअर है, जो आपकी वीडियो देख रहे हैं, वो कौन से अधिक टाइप की वीडियो देख रहे हैं, कौन से टॉपिक पे वो सर्च कर कर देख रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो YouTube monetization policies high high volume पे इस time, reuse content monetization high volume पे, how to unfreeze YouTube channel high volume पे है, Views Kaise badhaye हाई वॉल्यूम पे है, और यहाँ पे YouTube पर Views Kaise badhaye हाई वॉल्यूम पे है, यूट्यूब नई मोनेटाइजेशन पॉलिसी हाई वॉल्यूम पे, कितने Views पर कितना पैसा मिलता है, ये सारे के सारे जितने भी यहाँ पे टॉपिक यहाँ पे दिखा रहे हैं, ये हमारे चैनल के जो व्यूअर है आजकल ज्यादा सर्च कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं। अगर मैं इन वीडियोस, इन टॉपिक पर वीडियोस बनाऊंगा तो डेफिनेटली Views आएगा। अगर आपने इस तरह का काम कर लिया, देखो मैं यूट्यूब मोनेटाइजेशन पॉलिसी डालूंगा ना तो 101% मेरी वीडियो पे बहुत ज्यादा Views आ जाएगा, मतलब जितने मेरे एवरेज Views आते हैं उससे ज्यादा Views आ जाएंगे। बट प्रॉब्लम ये है कि आपको वीडियो को ध्यान से ना तो देखना होता है, ना समझना होता है, ना अपने माइंड का सही इस्तेमाल करना होता है, नहीं आप स्मार्ट माइंड का इस्तेमाल करते। आपको रेगुलर वीडियो पब्लिश करने की बजाय आपको स्मार्ट तरीके से भी काम करना है। मान लिया जाए आप अपने महीने में आप 60 वीडियोस अपलोड करते हो और आपकी ना तो ऑडियो सही है, ना आपकी वीडियो है सही है, ना आपके जो टॉपिक सिलेक्शन कर रहे हो वो सही है, गलत तरीके से कुछ भी आप जाके टॉपिक को सेलेक्ट कर रहे हो तो आपका यूट्यूब चैनल ग्रो नहीं होगा। एक टॉपिक को फाइंड करना और उसको सही तरीके से सर्च करना और ट्रेंड के हिसाब से काम करना है भी आपके यूट्यूब चैनल की ग्रोथ को बढ़ाता है। तो ये जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए हैं। मैंने आपको ये नहीं बताया कि टाइटल लिखो, टैग्स लिखो, डिस्क्रिप्शन लिखो, ये लिखो, वो लिखो, कुछ तो नहीं बताया। मैंने सिर्फ आपको समझाया है कि इन तरीकों से आपके YouTube चैनल को ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता। और मैं भी इस चीज को फॉलो करता हूं। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा ना, आप अपने YouTube चैनल पे 30 वीडियोस अपलोड करो इसी टॉपिक के हिसाब से जो मैंने आपको बताया, और फिर 30 डेज के बाद आके मेरे YouTube चैनल पे comment करना, आपको पता चल जाएगा कि आपका वाकई में YouTube चैनल अब ग्रो होने लग गया। अब मैं ज्यादा जाते आपको कुछ नहीं बोलूंगा, मैं इतना ही बोलूंगा कि वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना है। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।